Friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज मैं जो वीडियो लेके आई हूँ, वो हमारे गमले में मैंने प्लांट डाला हुआ है। तो बरगद का नाम तो आपने सुना ही होगा। वैसे बरगद को घर में नहीं लगाते हैं तो मैंने इसको गमले में डाला हुआ और अभी मेरा बहुत छोटा प्लांट है, क्योंकि इसकी पूजा भी की जाती है ना। तो वैसे तो एक बहुत विशाल का पेड़ होता है ये, और इसको दूसरी भाषा में कहते हैं अक्षय वट, जो कभी भी ख़त्म ना हो, कहा जाता है। क्योंकि इस पेड़ की जो होता है ना, ये पेड़ कभी भी नष्ट नहीं होता है। और बरगद का वृक्ष बहुत ज़्यादा घना फैला हुआ, बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। तो इसमें इसके औषधि गुण तो इतने हैं, ये औषधि से भरा हुआ है। तो मैं आपको बताऊंगी इसकी औषधि गुण। तो अगर आपको Sakhi garden की गार्डनिंग पसंद आती है तो Sakhi garden चैनल को subscribe करें, like करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरी देखा करें और शेयर ज़रूर करें। तो इसके औषधि गुण हैं, अगर आपके पेशाब में जलन है तो आपने कभी देखा होगा ना, व्रत का जो प्लांट होता है, ट्री होता है, एक्चुअली ट्री होता है, ये प्लांट भी नहीं है। तो इसकी जड़ें जो होती हैं ना, जो नीचे लटकी होती हैं, आपने कभी देखा होगा, कभी देखना आप अगर नहीं देखा है तो। तो इसकी दस दस ग्राम उन जड़ों को ले लें, जो हवाई जड़ें उनको बोलते हैं, उन जड़ों का बारीक चूर्ण बना लें। सफ़ेद जीरा और इलायची दो दो ग्राम चूर्ण बना लें। तो ये गाय के ताज़े दूध के साथ आप लिया करें, तो उससे पेशाब में कैसी भी जलन होगी वो जलन आपकी दूर हो जाएगी, कितनी भी पुरानी होगी तब भी दूर हो जाएगी। और सबसे अच्छा इसका इलाज पता है क्या है? इसी की जो वो जड़ें मैं बता रही हूँ ना, जो फैली होती हैं, उसकी लटें जो नीचे होती हैं या जड़ें नीचे भी फैल जाती हैं, तो उन दोनों को आप निकाल लें, जो लटें और जो है ना जड़ें ऊपर से दिखाई पड़ती हैं वो, उन दोनों को निकाल लें और उसको बारीक करके पीस लें और पीस करके उसका पेस्ट बना लें। आपके कैसी भी dad Khaj khujali कैसी भी होगी, आप उसका लेप लगाएं, आपकी गारंटी से dad Khaj khujali बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बट जो जब बहुत बड़ा दरख्त हो जाता है ना, उसकी नीचे लटकती रहती हैं उसकी जड़ें, उसको हवाई जड़ें बोलते हैं, और जो नीचे ज़मीन में होती हैं ना, वो जड़ें। तो मैंने जो है ना ये प्लांट अभी थोड़ा गंदा हो रखा है क्योंकि बारिश हुई थी ना, तो बारिश की वजह से अभी मैं बहुत काम कर रही हूँ अपने गार्डन में, अभी ठीक से काम भी नहीं हो पाया है। तो मैंने गमले में डाला है, ज़मीन में डालने से बहुत बड़ा दरख्त हो जाता है, इसलिए मैंने, मैंने नहीं डाला। तो ठीक है, जब तक के लिए मैं चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, अपनों का।